अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम and a very warm welcome to my all YouTube family. उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग एकदम फ़र्स्ट क्लास और फिट होंगे। आप सब लोग देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल sarahkysungsung। अगर आपको देखना है आर्ट एंड क्राफ्ट, कुकिंग या बेकिंग, फेशियल या किसी करवानी प्रोडक्ट करवाना है रिव्यू, तो आपको देखते रहना है sarahkysungsung। अच्छा तो वीवर्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बना रहे हैं caramel popcorn. Caramel popcorn घर में बनाना बहुत ही आसान है और आप बहुत आसानी से इसे घर में बना सकते हो और इसका वही टेस्ट, वही जायका आता है जो आप बाहर किसी ब्रांडेड कंपनी का पैकेट का जो है महंगे महंगे caramel popcorn लेकर आते हैं। लेकिन caramel popcorn को घर में बनाने से पहले आपने दो या तीन बातों का बहुत ज़रूरी ख्याल रखना है। इसमें से एक बात तो ये है कि जब आप लोग caramel sauce बना रहे हों तो उसमें एक जगह हमने ऐड करना है बेकिंग सोडा। अच्छा, कुछ लोग ये होते हैं कि वो बेकिंग सोडा को बेकिंग पाउडर से मिक्स कर देते हैं। आपने इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है कि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर को मिक्स नहीं करना है। हमने वहाँ पे बेकिंग सोडा ही यूज़ करना है और एक चुटकी यूज़ करना है। बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर के बराबर नहीं होता, तो वहाँ पे आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि वो बेकिंग सोडा ही वहाँ पे यूज़ किया जाए। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि आपने जो caramel sauce बनानी है उसकी आंच बहुत धीमी होनी चाहिए। caramel sauce को कभी भी तेज़ आंच पे या तेज़ फ्लेम पे आपने रेडी या प्रिपेयर नहीं करना, इससे जो आपकी caramel sauce है उसका वो वाला टेक्सचर या वो वाला इफेक्ट्स नहीं आता। और तीसरी सबसे अहम बात यह है कि जब आपकी सॉस रेडी हो जाए तो उसको आपने फ़ौरन चूल्हे से हटा देना है, स्टोव से हटा देना है। और फिर आपने you must have to make it sure कि आपकी जो मिक्सिंग है popcorn की और caramel sauce की वो चूल्हे पे ना की जाए। चूल्हे से हटा के आपने उन लो-, उन popcorn को और उसको मिक्स करना है। मिक्सिंग के लिए आपने चूल्हे से उसको हटा लेना है। तो चलिए चलते हैं हम वीडियो की तरफ, देखते हैं caramel popcorn कैसे बनाते हैं। बहुत इजी है, बहुत मज़ा आएगा, बहुत आप लोग एंजॉय करेंगे। लेकिन जाने से पहले पहले वीडियो की तरफ आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है अपना चैनल sarahkysungsung।